यूं होता तो 10 महीने और गुलाम रहता देश, इन दो वजहों से बदल दी गई आज़ादी की तारीख।
ये वीडियो में जो जानकारी है वो इतिहास में से ली गई है, इसमें हमारी कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है।
15 अगस्त उन्नीस को हमारे देश भारत को अंग्रेजी हुकूमत से आज़ादी मिली थी। ये दिन हर भारतवासी के लिए महत्वपूर्ण है। इस साल हमारा देश पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि देश को आज़ाद करने की तारीख कुछ और थी? इस साल हम पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं। इस दिन हर भारतीय उत्साह से भरा हुआ नजर आता है और पूरा देश देशभक्ति की भावना में सराबोर रहता है। वैसे तो ये तारीख किसी किसी और दिन के मुकाबले भारतीयों के लिए ज़्यादा खास है, लेकिन क्या आप जानते हैं भारतीय नहीं चाहते थे 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी नहीं चाहते थे। दरअसल फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में नए चुनकर आए ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट रिचर्ड एटली ने घोषणा की थी कि उनकी सरकार 3 जून 1948 से भारत को पूर्ण आत्म प्रशासन का अधिकार प्रदान कर देगी। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि हमें तय समय से 10 महीने पहले ही आज़ादी मिल गई। तारीख बदलने के पीछे ये थी वजह। फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस अंग्रेजी हुकूमत ने अपने आखिरी वायसराय लुई माउंटबेटन को ये जिम्मेदारी थी कि वह व्यवस्थित तरीके से भारत को सत्ता हस्तांतरित कर दे। देश का वायसराय बदले ही आज़ादी की तारीख भी बदल गई। इतिहासकारों के मुताबिक इसके पीछे दो वजह थी। पहली ये कि माउंटबेटन ब्रिटेन के लिए 15 अगस्त की तारीख को शुभ मानता था। ऐसा इसलिए क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर में 15 अगस्त 1945 को जापानी सेना ने आत्मसमर्पण किया था, इसलिए माउंटबेटन ने ब्रिटिश प्रशासन के सामने यह बात रखी कि भारत को सत्ता हस्तांतरित करने की तिथि 3 जून 1948 से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस कर दी जाए। तारीख बदलने के पीछे इतिहासकार दूसरी वजह यह भी मानते हैं कि ब्रिटिशों को इस बात की खबर लग गई थी कि पाकिस्तान के स्थापक मोहम्मद अली जिन्ना जिनको कैंसर है, जिस कारण वह ज्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रह पाएंगे और फिर महात्मा गांधी देश का बंटवारा कदापि नहीं होने देंगे। यही वजह थी कि माउंटबेटन ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही आज़ादी की तारीख तय कर दी।